Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. Indian Oil Corporation Limited से recruitment notification release हुआ है। ऑल इंडिया वैकेंसी है, लगभग सभी स्टेट में वैकेंसीज हैं। पाइपलाइंस डिवीजन्स में यहाँ पर वैकेंसीज आई हुई हैं and 10th pass ITI holders, diploma holders eligible हैं, अप्लाई कर सकते हैं। नॉन एग्जीक्यूटिव वैकेंसीज हैं एंड इसमें आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट क्या है हम कंफर्म कर लेंगे। इसकी जो last date है वो फेब में रहेगी, I think 18 Feb रहेगी। आगे हम आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। एंड एप्लीकेशन फ़ीस, जो जनरल कैंडिडेट रहेंगे उनके लिए एप्लीकेशन फ़ीस हंड्रेड रुपीज़ रहेगी और जो S C S T candidate हैं, रिजर्व कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, उनके लिए एप्लीकेशन फ़ीस भी माफ़ है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस भी ज़्यादा नहीं है। और अगर आपने टेंथ, आईटीआई या डिप्लोमा आपने लिया हुआ है, किस किस ट्रेड में यहाँ पर है वो हम क्लियर करेंगे। बहुत सी लगभग ट्रेड यहाँ पर है तो ट्रेड भी हम देख लेंगे किस किस ट्रेड से है। ओके, सो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहाँ से आप विजिट जरूर कीजिएगा। जो notification है केयरफुली उसको रीड कर लीजिएगा अप्लाई करने से पहले। चलिए इसका notification देख लेते हैं। सो, ये आप notification देख रहे हैं, Indian Oil Corporation Limited, a government of Indian undertaking pipelines division. So जो डेट यहाँ पर है चौबीस एक दो हज़ार बाईस से अट्ठारह फरवरी दो हज़ार बाईस तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। And applications are invited from eligible Indian nationals for the following non-executive vacancies in the various location of pipelines division. So यहाँ पर देखिए वेस्ट बंगाल, आसाम, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश एंड गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र एंड तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़। अलग अलग स्टेट वाइज आप देख लेंगे, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो और आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं। एंड वैकेंसीज भी कैटेगरीज वाइज भी दी गई हैं, कहाँ पर कितनी वैकेंसी है। एज लिमिट 18 से 26 साल है। 24 जनवरी 2022 के बेस पर काउंट की जाएगी। कट ऑफ डेट है 24 जनवरी 2022। अब जो इंजीनियरिंग असिस्टेंट की पोस्ट रहेगी ग्रेड फोर्थ की रहेगी, इसके लिए तीन साल का फुल टाइम आपने डिप्लोमा किया हो या फिर टू ईयर आप थ्रू जो लेटरल एंट्री होती है ना आईटीआई करने के बाद में अगर आपने ली हुई है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। और ट्रेड जो डिप्लोमा आपने किस सब्जेक्ट्स में होना चाहिए तो वो यहाँ पर दिया गया है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग या ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में से होना चाहिए, मिनिमम 55% मार्क्स के साथ। इंजीनियरिंग असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए भी सेम है, इसमें electrical engineering and electrical and electronics engineering दोनों में से किसी से भी आपका हो।
इंजीनियरिंग असिस्टेंट ग्रेड फोर्थ के लिए इसमें तीन साल का फुल टाइम डिप्लोमा, सेम वही प्रोसेस है और ये यहाँ पर दिए गए हैं किस किस डिसिप्लिन में आपका होना चाहिए वो आप देख लीजिएगा। इंजीनियरिंग असिस्टेंट ऑपरेशंस के लिए भी सेम प्रोसेस रखी गई है और किस डिसिप्लिन में आपने डिप्लोमा किया हुआ है या आपने जो आईटीआई लेटर एंट्री ली हुई है आईटीआई के बाद वो किस तरह से आपने किसमें की हुई है, अगर इनमें से की हुई है तो आप इसमें अप्लाई करेंगे। अब जो टेंथ एंड आईटीआई होल्डर्स रहेंगे उनके लिए टेक्निकल अटेंडेंट की पोस्ट है जिसमें टेंथ पास और आईटीआई पास मांगा गया। अब आपने आईटीआई एससीवीटी से किया हो या एनसीवीटी से किया हो, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेड आप यहाँ पर देख लेंगे, अगर आपने इन्हीं ट्रेड से किया हुआ है और ये ड्यूरेशन भी दिया गया है, इन्हीं ड्यूरेशन में अगर आपने ये ट्रेड कंप्लीट किए हुए हैं तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे। पे देखेंगे तो जो पोस्ट रहेगी आपकी इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए उसमें आपकी ग्रेड फोर्थ पर पे स्केल पच्चीस हज़ार से एक लाख पचास एक लाख रहेगी एंड जो टेक्निकल अटेंडेंट की रहेगी उसमें ग्रेड फर्स्ट से इन पे स्केल ऑफ तेईस हज़ार से अठहत्तर हज़ार। कट ऑफ डेट चौबीस एक दो हज़ार बाईस है। आपकी जो एज है या आपने जो क्वालिफिकेशन आईटीआई या डिप्लोमा किया हुआ है वो आपका देखा जाएगा। अब यहाँ पर एप्लीकेशन फीस देखेंगे, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए हंड्रेड रुपीज़ है, एससी एसटी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन फीस माफ है, एप्लीकेशन फीस पे नहीं करनी होगी। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है, अप्लाई आप इसी की ऑफिशियल साइट पर जाकर के कर सकते हैं। एंड एज हमने देखी ली है, यहाँ पर जनरल कैंडिडेट के लिए थी एज, अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको फाइव ईयर थ्री ईयर का रिलैक्सेशन। सो जनरल के लिए अठारह से छब्बीस साल एज लिमिट रखी गई है। सिलेक्शन प्रोसीजर में आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, स्किल टेस्ट होगा, प्रोफिशिएंसी या फिजिकल टेस्ट होगा। सो रिटन एग्जामिनेशन जो आपका होगा इसमें आपके मिनिमम फोर्टी परसेंट आपके लिए यहाँ पर सिक्योर करने होंगे जनरल कैंडिडेट के लिए, और जो S C S T candidate होंगे उनको थर्टी परसेंट सिक्योर करने होंगे यानी क्वालिफाई करने के लिए। रिटन एग्जामिनेशन आपका सत्ताईस मार्च दो हज़ार बाईस संडे को ये हो सकता है। अब ये टेंटेटिवली डेट यहाँ पर दे दी गई है। एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चन होंगे, रिटन एग्जाम होगा जिसमें हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स के रहेंगे। अब पोस्ट वाइज यहाँ पर डिफरेंट दिया गया है, इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए कितना होगा, टेक्निकल असिस्टेंट के लिए कितना होगा, तो ये यहाँ पर आप देख लेंगे। आईटीआई ट्रेड से आपके जो डिप्लोमा आपने जिस डिसिप्लिन में किया है, जिस ट्रेड से आपने किया हुआ आईटीआई, उसमें आपके कितने क्वेश्चन रहेंगे। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर आपकी नहीं रहेगी, टाइमिंग आपको 90 मिनट का दिया जाएगा। सो आपकी जो मेरिट बनाई जाएगी, मेरिट तैयार की जाएगी, वो रिटन एग्जामिनेशन के बेस पर की जाएगी। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं जो आप चेक कर लीजिएगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट रहेंगे यहाँ पर, एंड इंपॉर्टेंट डेट हम एक बार फिर से देख लेते हैं। तो चौबीस एक दो हज़ार बाईस से लेकर के अठारह फरवरी दो हज़ार बाईस तक आप इसमें अप्लाई करेंगे और tentative date follow downloading admit card, admit card आप चौदह मार्च से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका एग्जामिनेशन डेट हमने देख ली है सत्ताईस मार्च। एंड एस पी पी टी जो स्किल टेस्ट वगैरह जो होगा वो आपका एक अप्रैल दो हज़ार बाईस यहाँ पर टेंटेटिव डेट आ चुकी है। ओके, सो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कर लीजिएगा। Thank you. और हाँ, अप्लाई करने से पहले एक बार नोटिफिकेशन जरूर केयरफुली रीड कीजिएगा। Thank you.